हेलो इस्वेंट्स वेलकाम वैक टू माई यूटूब चैनल प्रफेसर शिवम त्यारी आज बात करने वाला हूं जैसे कि बहुत सारे स्वेंट्स का कॉमेंट आ रहा है तो सरे इंग्लिश बताइए इंग्लिश के बारे में कुछ बताइए इंपोर्टन टॉपिक्स केटी क्लिएं इंग्लिश में कैसे हम लोकु केटी क्लियर कर जाए वह टॉपिक बताएए तो देखें English के करें बात करते हैं English के क्लियर करने का बहुत ही आसान सा ट्रीग है कि आप चार से पाच दिन आपके लिए मैं बुल दूदँद हम पास दिन इन एनफ हो गया maximum बता लाने में थोड़ा सा डेले हो गया था उसका रीजन में बता चुका मेरा एक्जाम ता है इसके वज़े से वीडियो थोड़ी सी डेले आई है बट आपको सिंपल सा क्या करना है इंग्लिज पे थोड़ा से जादा मेहनत आप कर दो यह जो भी रिमेनिंग टाइम आपका बचा से कितने का वेटेज है अब यहां पर आपको करना क्या धान से देखना है इसको आपको कुछ टजमत करना छोड़ देना जो आपको पोर्ड का एंसर सीट में पेज थोड़ा सा खाली रख देना इसा नहीं जो कुछन में पहले बोले उसको पहले लिख दो क्योंकि बहुत सा अरे बस्योंनों क्या कर दिया तो डिरेक्ट लिए राइटिंग इसकिल मतलब सेक्शन थर्ड पर पहुंच गयते तो चीज नहीं करना इस से थोड़ा सा टीचर स्के उपर टीचर जो भी चेक करते हैं तो थोड़ा सा इस्ट्रोंट के लिए बेकार रहता है इसका मतलब यह समझ लेते कि आपको सेक्शन 1,2 की कुछ मतलब नौलेज ही नहीं है तो बेस्ट ऑप्शन क्या बताता हो ध्यान से सुनना और समझना है आपको सेक्शन 1 में मैं यह बोलता हो लाश्ट में करो कौन चा यह बारा मार्स का जो आपको पैसे से ढूड के लिखना रहता है ग्रा सेकेंड ग्रामर के लिए भी छोड़ दो कितना पेस सर एक पेस कंप्लीट मतलब मैं बोलू सिधा सिधा दो पेस आप छोड़ दो दो पेस छोड़ देना है सिधा टू पे आना है टू के लिए यह कोश्चन नमबर बारा बाला चीछ छोड़ो आप आप पर कितना पेस सर फोकस रखने गए कि यह च्छे नंबर अगर जिसका शूटा तो प्रॉब्लम क्रियेट होना चालो जो जो चीज बता रहो अगर उसमें से जो बच्चों का प्रॉब्लम हो गया नहीं कर पाए तो प्रॉब्लम क्रियेट हो जाएगा अधर वज मैं बोलता है जितना चीज मैं त report meditation स्वाइब यहां पे सब्सक्राइब आप pronounce yeah up रॉपर तरीके से इंग्लिऌ रेंगर लिए उनको किया करते सिंपल साप्स्राइब आना है कैसे इंग्लिस में पास तो कराने का और इस साल की बैस थे इंग्लिस में अल्मोस सबस्चे हमारे यहां से पास हो गए तो उनको कहा दिया जाता है देखो समरी पे एट इस वन माक्स तीन नमबर का टॉपिक है तो आपको दो से ढ़ाई नमबर लेके आने का ठीक है दो नमबर तो ट्राइगर दो नमबर तो मिलना है जिए कैसे मिलेगा सर पहले आपको टाइटल लिख देना टाइटल सर कैसे डूड़ेंगे तो वन से से अधर वेश्चे टॉपिक के बारे में बोला कि आप रीट करो देखो वह वर्ड ना बार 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 मिलता रहेगा ठीक है आपको जो टाइटल है वो मिल जाएगा 98 परिशन बोल रहेगा बार बार रिपीट होता रहेगा वह आप टाइटल कर दो क्लियर टाइटल आपने कर दिया वो टॉपिक हो उसके आप जैसे सेंटेंस इस बच्चों को मैं बोलता बनाने नहीं आता टाइटल का हिंट दिया है जो भी सेंटेंस लिखना उसका हिंट दिया आप क्या करो सेम लिख दो करें तो भी चलेगा लेकिन जो बच्चों को थोड़ा बहुत चेंजिस करने आता हूँ चेंज कर दो के तो जाधा बेश रहेगा मैंने क्या आप बदा खाली ही नहीं छोड़ना जो बच्चों कोई भ थोड़ा बहुत changes करना पड़ेगा इतना भी लिख दिया तो मैंने क्या बताए तीन में से दो नंबर सब को मिल जाएगा सब की बात हुरी यह नेक्स यह तीन के बाद यह तीन आएगा जिस पर तीन मैंसे तीन सब को मिलेगा माइंड मैपिंग पर मिलता है तीन मैंसे तीन नंबर fix मिलता है अच्छे से प्रैक्टिस करके आना माइन मैपिंग तो मतलब यहां तक 34 में हम लोगने टार्गेट पहले 6 मार्ट का किया कि छे में से कैसे भी तीन प्लस दो पांच नंबर लेना ही लेना है अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है यह दो के बाद सर सेक्शन पर आजाओ, section 2 पर क्या करना है, जो आपको poetry वाला part है, उसको focus ना रखो, appreciation पर रखो, sir appreciation इतने सारे कैसे याद करेंगे, तो जो कुछ common sentences होते हैं, आप मुझे personal message करोगे, मैं common चीज़, उसको एक ही option है, आपको अब रटना है, और appreciation word आया, appreciation है, तो आपको क्या कर देना, जो भी जितने भी आपकी poetry है, उसके writer के नाम याद रखने पड़ेंगे, यह चीज तो compulsory याद करना ही है, इसके लिए कोई option नहीं है, वो चीज याद करनेगा, और बाकि जो common sentences हो मैं आपको लिख के दे दूँगा, उतना आपको लिख देना है, दो नमबर यहाँ, चार मे से दो नमबर compulsory मिल जाएगा, यहाँ पे, किस पे, appreciation पे, clear, इसके लिए पेस छोड़ देना, कितना सर, एक पेस compulsory छोड़ देना, clear, appreciation कर लेना, जो जो चीज बोला हो वो पहले करना है, और वही बच्चे केटी easily clear कर जाएंगे, section 3 most important है, यह जो बच्चों का छूटा था, ज statement of purpose, मेरा suggestion है, बाकी जो बच्चों को easy लगता हो लिख दो, statement of purpose QDSR, तो यहाँ पे देखो, हमारे यहाँ पे कैसे, बहुत सारे जो problem था, हिंदी मीडम, उर्दू मीडम के बच्चों क्या proper sentence बनाने नहीं आता, proper अपना own wording लिखने नहीं आता, तो ओलो को ऐसा चीए तासर हम को ऐसा कुछ दो, कि जो common sentences रहे हम दो क्या करे कोई भी statement of purpose है, तो वहाँ पे लिख दे, तो इसले मैंने उनको बोले statement of purpose लिख दो, ऊपर के sentences है, नीचे को कुछ sentences common से रहते, बीश वाल आपको add करने आता है, कर लेना नहीं आता है, तो भी लिख देना, तो उसका number तो add is मिल कर सकते हैं, बट जो बच्चों का perfect तरीके से नहीं है, वो statement of purpose की उपर की जो लाइने है, नीचे की जो लाइने हो क्या करेंगे, याद कर लेंगे, कहां मिलेगा sir, message करोगे, आप वहाँ पे share हो जाएगा, एक एक चीज, क्योंकि यहाँ पे screen पे add करना भी possible नहीं है, तो इस most important जहाँ पे 4 में से 4 मिल जाएगा सबको, interview question, इसी के base में बहुत सारे बच्चे पास हुएते, interview question अब देखो, यहाँ पे interview question बनाना रहता है, तो बहुत सारे बच्चे मैंने क्या बता है, प्रॉब्लम उनको question बनाने नहीं आता है, तो मैंने क्या गया ना, 10 common interview question दे दिये, कि यह रट लो और जाके section 3 के question number 4 के B में interview question बहुत, यह 10 के 10 copy मार तो 4 नमबर ले लो, ऐसे common question मैंने दिये उनको, इसका video already interview question का video already YouTube पे अपलोड है, आपको क्या करना है, वही याद कर लो, रट लो जो करना है, जैसा करना है, कर लो, आपको interview question लिख देना, 4 नमबर पूरे के पूरे इसमें मिल जाएंगे, किसमें interview question में मिल जाएंगे, next बात करेंगे, C पे, C पे आपको speech writing select करना है, क्योंकि speech writing में भी उपर की line fix होती है, नीचे की line fix होती है, middle में आपको add करना है, तो देखो इधर आप वही problem आ गए, किस तर हमनों को add करने नहीं आता, तो मैं बोल आपको थोड़ा बहुत translation की knowledge होनी चीए, tenses की knowledge होनी चीए, आप क्या करोगे, वहाँ पर add कर सकते हो, but यहाँ पे speech में भी आपको, मैंने क्या बता है, एक से देर नमबर easily मिलेगा, जो कुछ add नहीं कर पाएंगे, add जो करेंगे, तुनको easily 4 में से धाई number तक मिलेगा, clear, कोई भी चीज का review करने बोल सकते हैं, यहाँ पर film review जैसे last time आये तो ऐसा compulsory ने फिल्म गई आएगा, different हो सकता है, तो यहाँ थोड़ी सी problem है, कि रटने वाला कोई topic नहीं है, तो यहाँ पर कुछ जो भी आपको easy लगता है, थोड़ा बहुत add less आप कर सकते हो, तो यह तो हो कर जाएगा, तो आपको क्या क्या करना है, ओध्यान से रखो, क्योंकि बतारों क्या problem होगा, section 4 में आप लोगो कुछ कर नहीं पाऊंगे, section 4 में देखो इदर, आपको जो nobel वाला पाइटन है, वापे आपका रटने वाला topic है, ठीक है, तो आपको आएगा a, b, c, d, चार चार नमबर के topic, तो 4, 4, multiply 4, 16 marks में से, यह तो 12 नमबर देखो सीधा cancel हो जाएगा, क्योंकि सीधा सीधा question answer पूछा जाता हूँ, सीधा सीधा question answer आपको topic में पूछा जाएगा, तो यह जो a वाला है, 4 नमबर, यह आपको मिल जाएगा, कैसे मिल जाएगा sir, क्योंकि यह चार नमबर आपको एगदम easy आएगा, का आपको अगर knowledge नहीं है, ढोड़ने आता है तो आप लिख सकते हो, तो यहाँ पी देखो, यह चार नमबर का एक है, जो आप लोग कर सकते हो, तो section 13 हो गया, अब आत करेंगे section 1 में, तो section 1 में देखो, मैं बोलूँगा, जितने भी section 1, 2 and poetry वाले part में, personal response में, personal response में आप कुछ भी लिखते हो, one marks तो मिलता है, कुछ भी लिखते हो, topic से related, कुछ भी means outside, topic जो पूछाग है, उसके बाहर नहीं लिखना है, जो topic पूछाग है, उसके बारे में कुछ भी थोड़ा सा लिखा, one marks मिल जाते हैं, तो personal response, grammar part, last में जा को, कि कुछ पैसेज ले लो, उसमें से question answer, ढूड़ना, लिखना, सीख जाओ, और ध्यान रखना कि यह जितने भी questions है, time बचेगा, कोई भी question छोड़ना नहीं है, चाहे आप गलत लिख रहे हो, चाहे आप सही लिख रहे हो, बट लिखना ही लिखना, आपको जो right answer लिख रह and section 4 में यह वाला part, इतना किया, तो passing हो गया, passing आपका easily score हो गया, उसके बाद यह जो part आप कर रहे हो, यह तो extra marks के लिए आप कर रहे हो, ठीक है, extra number पाने के लिए आप कर रहे हो, तो simple सा है, English में easy way में practice करना, ज्यादा से यादा वो topic practice करना, जो मैंने starting में बोले हैं, लिख प्रस्यादा practice करके रहे हो, English में कि आपकी केटी clear हो जाएगी, तो चलिए मिलते हैं next class में, जिसमें हम लोग other topic, other subjects के बारे में बात करेंगे, तो देखो जो ऐसे बच्चे हैं, आपके friend circle में, college group में, जिनको English में या फिर other subject में केटी लगी है, उनको भी यह video का link share करना, ता तब तक के लिए thank you so much, मिलते हैं next video में,